हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम aloo matar ki sabji लेकर आए हैं। तो फ्रेंड्स, ये सर्दियां अभी चल रही हैं तो फ्रेश मटर बहुत ही आसानी से मिल जाती है, तो बहुत ही टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये हमने आलू काट लिए हैं, जितने आपको चाहिए उतने आलू काट लें कुछ इस तरह से। और ये मटर छील लिए हमने। और ये है प्याज, अदरक और लहसुन जैसे हमने पीस लिया है। तो अब गैस पे रखेंगे एक कढ़ाई और इसमें डालेंगे ऑयल। तो फ्रेंड्स, जब ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा उसके बाद हमें ये खड़े मसाले डालने हैं। तो ये डालना बहुत ही ज़रूरी है, तो सब्ज़ी हमारी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो पहले डालेंगे एक चम्मच जीरा और एक पिंच हींग। और अब ये खड़े मसाले हैं, तो इसमें तेज़ पत्ता, एक बड़ी इलायची, तीन से चार लौंग, एक छोटी इलायची और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और आठ से दस ली हैं काली मिर्च। तो इन सभी मसालों को हमें डाल देना है। एक मिनट तक भूनना है। उसके बाद हमें प्याज, लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड करना है ऑयल में। तो इसे गोल्डन होने तक अच्छे से हमें पकाना है फ्रेंड्स, जब तक ये ऑयल रिलीफ ना कर दे। तो ये ये देखिए प्याज हमारा भुन के तैयार है। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच ही हमें ऐड करना है इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स, तो इसलिए हमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है। अगर आपके पास नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो अब इसमें ऐड करनी है हमें मटर, जो हमने छील के रखी थी। ये फ्रेश मटर है फ्रेंड्स, तो इसे भी कर लेंगे अच्छे से मिक्स। उसके बाद हमें इसमें ऐड करने हैं आलू। तो आलू आप जैसे भी चाहें उस शेप में काट सकते हैं। तो आलू को भी कर देंगे अच्छे से मिक्स और इसे एक से दो मिनट तक इसी तरह चलाते हुए मिला देंगे अच्छे से मसालों को। उसके बाद इसमें ऐड करना है हमें पानी। तो फ्रेंड्स, पानी जितनी आप तरी चाहते हैं उतना ही ऐड करें। आप ज़्यादा तरी चाहते हैं तो ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं। तो अब इसे ढक के पकाना है फ्रेंड्स हमें, जब तक हमारी सब्ज़ी पकेगी नहीं तब तक। तो फ्रेंड्स, अब इसमें ऐड किया है हमने स्वाद अनुसार नमक और अब इसे ढक के पका देंगे। तो नमक को हमने मिक्स कर दिया है और बीच बीच में चेक करते रहेंगे कि सब्ज़ी जब तक पकेगी नहीं तब तक हमें इसे इसी तरह से मीडियम फ्लेम पे पकाना है। तो ये देखिए सब्ज़ी हमारी पक के तैयार है। अब इसमें हमें ऐड करना है टमाटर, जो हमने दो टमाटर पीस के रखे थे उन्हें ऐड कर दिया है और इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स और इसे तीन से चार मिनट तक और पकाना है हमें इस सब्ज़ी को। तो फ्रेंड्स, ये इस तरह से ढक के पकाएं, थोड़ा खुला रहने दें। तो इससे होता क्या है कि ये ऑयल है हमारा, ये सब्ज़ी अब्जॉर्ब नहीं करेगी, ऑयल हमारा ऊपर ही रहेगा। तो ये सब्ज़ी हमारी बन के तैयार है। अब इसमें ऐड करने हैं हमें हरी मिर्च, जो हमने बड़े बड़े शेप में काट के रखी थी, और आधा चम्मच गरम मसाला। तो फ्रेंड्स, गरम मसाला बाद में ही यूज़ करें तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा निकल के आता है। तो अब हमने फ्रेश धनिया यूज़ किया है, ऐड कर दिया है। तो इसे कर देंगे मिक्स। तो सब्ज़ी हमारी बन के तैयार है। अब गैस को कर देंगे ऑफ और सब्ज़ी एक बाउल में निकाल लेंगे। तो इसे पूड़ी, पराठे या रोटी किसी से भी खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार हमारी तरह से ट्राई ज़रूर करें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन प्रेस करें जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो मिलते रहेंगे ऐसी नई नई recipe के साथ।